ये बात है future trading की, ठीक। और इस future trading को चर्चा में यहां पर जो हम रख रहे हैं उसका कारण क्या है वो देखो, ध्यान से सुनना। सेबी ने क्या किया कि इन्फ्लेशन को बढ़ने से रोकने के लिए, इन्फ्लेशन समझ रहे हो, जो वस्तु और सेवा की कीमत क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, ठीक है। तो उसको रोकने के लिए एक वर्ष के लिए सात वस्तुओं, सात कमोडिटीज हैं, उसकी future trading पर प्रतिबंध लगा दिया है। ये जो लगाया इसमें सरकार के कहने पर सेबी ने लगाया है, ठीक है। छोटी सी खबर है, लेकिन इन सारी चीजों में एक बार हमें future trading को समझना पड़ेगा, क्योंकि बार बार ये तो सुनते होगे ना future trading वगैरह ये सारी चीजें। तो एक तो क्लियर हो गया कि हम इसकी चर्चा यहाँ पर कर क्यों रहे हैं, तो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि सेबी ने इन्फ्लेशन को रोकने के लिए एक वर्ष के लिए सात वस्तुओं के future trading प्रतिबंध लगाया, ठीक। अब चलो, अब देखो ये होता क्या है, उसको ध्यान से सुनना। मान लें कि अभी आलू का मूल्य है बीस रुपए प्रति किलो अभी आज किसमें, और एक आलू का व्यापारी है, उसका अनुमान ये है, वो स्पेकुलेट ये करता है कि इस आलू के मूल्य में वृद्धि होगी। स्पेकुलेशन उसका अनुमान है कि जो आलू अभी बिक रहा है बीस रुपए प्रति किलो, वो आलू आगे आने वाले दिनों में क्या होगा कि उसके मूल्य में वृद्धि हो जाएगी। वो कुछ भी हो सकता है, पच्चीस हो सकता है, तीस रुपए हो सकता है, ठीक है। तो वो करता क्या है कि इस आलू को बेचने वाले किसान या जो भी आलू विक्रेता है उसके साथ वह एक एग्रीमेंट करता है, समझौता करता है। क्या समझौता करता है कि तीस दिन के बाद, ठीक है, तो मान लो जो भी आज पच्चीस दिसंबर है, तो वो छब्बीस जनवरी को, सत्ताईस जनवरी को, तीस दिन के बाद सौ किलो आलू वो बीस रुपए प्रति किलो की दर पे खरीद लेगा। ये तो डील हो रही है, ध्यान देना, वो क्या हो रही है, डील हो रही है। ये डील आज हो रही है किसान या जो भी आलू विक्रेता है उसके साथ आलू के व्यापारी की, कि मैं आपसे तीस दिन के बाद ये जो आलू है सौ किलो आलू खरीदूंगा, जो आज का मूल्य है उसके आधार पर, और मूल्य वो आज ही क्या करता है, उसको चुका देता है। ले नहीं रहा है, ध्यान देना, वो आलू अभी अपने पास ले नहीं रहा है, वो क्या कर रहा है, उसकी बुकिंग कर रहा है वो, और मूल्य क्या करता है वो आज ही उस मूल्य को चुका देता है। ये जो देख रहे हो ना आप, ये जो यहाँ डील देख रहे हो, ये ये जो समझौता देख रहे हो, इसी को बोलते हैं future trading. कोई दिक्कत? मैं फिर दोहरा रहा हूं, मेरी बात ध्यान से सुनना। क्या उसने फिजिकली आलू को अपने पास रखा है? नहीं रखा ना। वो क्या बोल रहा है, बोला ये लो हाथ में पैसे, सौ किलो आलू एक महीने के बाद मैं आपसे ले लूंगा, आज की जो दर है उसी पर पैसे उसको दे दिए। ये जो जितनी चीजें हो रही है क्या हो रही है, ये हो रही है future trading. क्लियर? ठीक, आगे ध्यान से सुनना। पंद्रह दिन के बाद आलू का मूल्य वास्तविक रूप में क्या होता है, मंडी में बढ़ता है। वास्तविक रूप में कोई स्पेकुलेशन नहीं चल रहा है। जहां मंडी में आलू को बेचा जा रहा है वहां पर यह बात देखी जा रही है कि जो आलू अभी आज बीस रुपए किलो है वही आलू पंद्रह दिन के बाद अगर हम जाते हैं तो वहां पर वो कितने में बिक रही है, वो आलू बिक रही है बीस रुपए से ज्यादा में। इसका मतलब ये कि आलू का मूल्य भविष्य में और बढ़ेगा। ठीक है, ये जो स्पेकुलेशन इसने लगाया ये क्या हो रहा है, आलू का मूल्य भविष्य में और बढ़ सकता है, इसीलिए उसने बीस रुपए में लिया अभी। अब आगे देखो क्या होगा, तो आलू व्यापारी एक काम कर सकता है, क्या, कि उसके पास future trading से रिलेटेड जो पेपर है, समझौता किया ना उसने, तो समझौता तो किसी पेपर पर किया होगा ना उसने, ठीक है, तो future trading से रिलेटेड जो पेपर है वह किसी अन्य व्यापारी को बेच सकता है। क्लियर? देखो जो चीजें निकल निकल जा रही है वो मैं बाद में बताता जाऊंगा, उसमें मैं क्या क्या चीजें लेनी है। नंबर एक, क्या देख रहे हैं हम कि future trading में वस्तु का भुगतान वर्तमान में ही कर दिया जाता है, जबकि वस्तु की जो डिलीवरी होती है वह आगे आने वाली किसी तय तिथि को की जाती है। राइट, एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात क्या मैं यहां पर कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि जो पेपर है, कॉन्ट्रैक्ट पेपर है, ठीक है, future trading से रिलेटेड, वह एक व्यापारी किसी दूसरे व्यापारी को भी बेच सकता है, लेकिन कितने पर बेचेगा, ध्यान दो कितने पर बेचेगा। अगर उसने, ध्यान दो, अगर 100 किलो आलू बीस रुपए प्रति किलो के हिसाब से उसने कितने, दो हजार रुपए हो गए ना, यही होगा ना, दो हजार रुपए होंगे, ठीक है। तो अब यहां पर ये आलू व्यापारी इस फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को अन्य व्यापारी को कितने पर बेचेगा, हो सकता है कि वो उसको बेच दे पच्चीस सौ रुपए में। तो देखो बिना खरीदे उसको कितने का फायदा हो रहा है, बिना आलू को टच किए उसे कितने का फायदा हो रहा है, हो रहा है ना, पांच सौ रुपए का फायदा हो रहा है। ठीक है, क्लियर है। अब ये कि ये व्यापारी क्यों खरीदेगा, क्यों इसलिए खरीदेगा क्योंकि इसे ये लग रहा है कि जो आलू आज पच्चीस रुपए किलो है उस आलू की कीमत कितनी हो जाएगी, तीस रुपए प्रति किलो। ठीक, दूसरी बात क्या निकल कर आ रही है कि जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड जो पेपर है, जो होल्ड कर कर रखेगा वही उसका मालिक होगा, जो होल्ड करेगा वही उसका मालिक होगा। राइट, सही बोलो ना, जो इसको होल्ड करेगा वही उसका मालिक होगा। इसका मतलब ये ट्रेडेबल होता है, ट्रेडेबल व्यापार योग्य होता है। यहां तक कोई दिक्कत नहीं। ठीक, आगे देखो हम किसकी बात कर रहे हैं, मैं फिर दोहरा दे रहा हूं, हम यहां पर बात कर रहे हैं future trading की। बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि सेबी ने सात कमोडिटीज के future trading पर प्रतिबंध लगा दिया है। क्लियर है? ठीक, देखते जाओ। अब आगे देखना, यहां ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्या कि जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट मतलब क्या हो गया कि दो व्यक्ति आपस में समझौता करते हैं जिसमें एक क्रेता होता है, एक विक्रेता होता है, एक खरीदने वाला होता है, दूसरा बेचने वाला होता है। ठीक है, तो यहां पर क्या है कि इसमें फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में खरीदने और बेचने कि कितने में वो एक खरीदेगा दूसरा कितने में उसको बेचेगा, तो इसमें किसी भी कमोडिटी का जो मूल्य होता है वो इस बात पर निर्भर करता है कि उस पर्टिकुलर कमोडिटी के मांग और पूर्ति उस जगह पर, उस स्थान पर, उस बाजार में कितनी है। ये तो स्पेकुलेशन अनुमान पे चलता है ना।
सर इसमें किसी को कोई दिक्कत, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? मैं क्या कर रहा हूं अभी नीचे, अब पढ़ना मत, मैं जो बोल रहा हूं उसको मेरी बात ध्यान से सुनना। जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट होता है उसमें किसी भी कमोडिटी या किसी उपज की कीमत या मूल्य इस बात पर निर्भर करती है कि जहां उसे बेचा और जहां उसे खरीदा जाएगा, जहां वो फिजिकली मौजूद होगा, वहां पर उसकी मांग और पूर्ति कितनी होगी, उसकी डिमांड और सप्लाई कितनी होगी। क्लियर ये? तो अब जरा दूसरे तरीके से सोचो, जरा ध्यान देना, दूसरे तरीके से सोचो। अगर मान लें कि उसकी डिमांड, इसकी सप्लाई को अगर कम कर दे, हमें पता अगर किसी की सप्लाई कम हो जाए उसके डिमांड की तुलना में तो उसका प्राइस क्या होगा, बढ़ जाएगा, बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? तो क्या ऐसा नहीं हो सकता कि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट के द्वारा एक मंडी में उपज मूल्य को प्रभावित कर सकते हैं हम? हाँ, एजम्पशन पे होगा कॉन्ट्रैक्ट, हो सकता है कि नहीं हो सकता ये बताओ। मैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट करने वाला व्यापारी हूं, मैं मान लो, ठीक है, मैं future trading करता हूं और मैं future trading करता हूं तो मैं क्या करूंगा कि मैं मार्केट को मैनिपुलेट करूंगा, करूंगा कि नहीं करूंगा? जिस चीज को अभी मैंने बीस रुपए में लिए, मैं क्या करूंगा फिर आगे कि मैं वहां पर इस पर्टिकुलर जो कमोडिटी है, वस्तु है, मैं इसकी सप्लाई को रुकवाने की कोशिश करूंगा फिजिकली उस मंडी में। तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगी, सप्लाई कम, डिमांड ज्यादा, प्राइस ऊपर होगा ना। तो जिस चीज को मैंने बीस रुपए पेपर पर देके मैंने उसको अदा कर दिया है दो हजार रुपए, मैं सप्लाई को यहां पर क्या करूंगा, प्रभावित करूंगा, डिमांड इसकी बढ़ेगी तो फिर इसी चीज को मैं बेच दूंगा तीन हजार रुपए में। हाँ, ये मैनिपुलेशन उसी में आएगा, होर्डिंग बोलोगे उसको, काला बाजारी वगैरह सब बढ़ जाती है, ठीक है। और फिर एक और दिक्कत हो जाती है क्या कि जो व्यापारी होते हैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में जो मूल्य तय करके रखते हैं, जैसे बीस रुपए, पच्चीस रुपए, तीस रुपए, अगर मैं जैसे एग्जांपल दे रहा हूं मैं, तो एक कमोडिटी का जो प्राइस होता है, बेसिक जो प्राइस होगा उसका, फ्लोर प्राइस जो होता है, वो फिर व्यापारी उसी के आधार पर तय करते हैं। तो दिक्कत यहां पर यह हो रही है, देखो क्या, ध्यान देना, पहली बात मैंने क्या कही आपको, पहली बात मैंने यहां पर यह कही कि जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट होता है उस फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में किसी भी कमोडिटी का जो प्राइस होता है वो इस बात पर डिपेंड करता है कि उसकी मांग और उसकी पूर्ति कितनी है, राइट? ठीक है, ठीक है। मैंने बात कही आपको कि थोड़ा इससे उलट सोचो, क्या कि अगर मैं किसी भी कमोडिटी की सप्लाई को रोक दूं, उसकी मतलब या डिमांड जितनी है उसकी तुलना में अगर उसकी सप्लाई कम हो जाए, मैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में यहां पर शामिल हूं, ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा कि उसका प्राइस ऊपर चला जाएगा। चीजें निकल कर तो आ रही, क्यों प्रतिबंध लगाया उसका जवाब तो यही मिल रहा है। मैं कह रहा हूं यहां पर कि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट क्या करता है कि किसी भी उपज की मांग और पूर्ति पर उसका मूल्य डिपेंड करता है। मैं यहां पर यह कह रहा हूं कि जिस चीज को मैंने बीस रुपए में मैंने अभी उसे खरीद के रख लिया है, मैं क्या करूंगा कि उसकी सप्लाई को शॉर्ट करूंगा, ऑटोमेटिकली उसकी डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो प्राइस बढ़ेगा, प्राइस बढ़ेगा तो फिर वही चीज मैं कितने में बेचूंगा, पच्चीस में। इसका मतलब मैं उपज मूल्य को प्रभावित कर रहा हूं। और मैं आपको यह भी कह रहा हूं कि जिसका पहले फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में मूल्य बीस रुपए था उसका अगर बढ़कर पच्चीस रुपए हो गया है तो वही आधार मूल्य बनता चला जा रहा है आजकल बाजार में।
वही बेस प्राइस बनता चला जा रहा है, ठीक है। तो अभी तक आप क्या देख रहे हो, अभी ये देख रहे हो कि फ्यूचर ट्रेडिंग में कमोडिटीज के प्राइस जो है वो बढ़ते हैं। आगे देखते जाओ, ये कार्टेल की बात करो, मान लो मैं ही व्यापारी, मैं ही फ्यूचर ट्रेडिंग में हूं, ठीक है। तो सप्लाई का मतलब यहां पर यह है कि जिस चीज की मैंने अभी फ्यूचर ट्रेडिंग की है, मैंने आज आज के डेट में मैंने ये बात कही है कि तीस दिन के बाद, चालीस दिन के बाद मैं इस सामान को बीस रुपए में खरीदूंगा, क्लियर है। दूसरी तरफ मैं क्या कर रहा हूं कि जिस कमोडिटी का मैंने अभी ट्रेडिंग मैंने करके रखी है, मैं किसी दूसरे से उसको खरीदवा के मैं स्टॉक करवा के रखवा लूं, है ना। तो अब यहां पर क्या होगा, देखो जब ना कार्टेल बनते हैं, बीच में बिचौलिए आते हैं। अभी जो बिल आ रहा था, कृषि बिल आ रहा था, उस कृषि बिल में जो चीजें निकल कर आ रही थी वही ना कि दो रुपए में किसान बेचता है अपनी फसल को, वो सड़क पर गिरा देता है, गिराता है, ठीक है। और वही उपभोक्ता कितने में खरीदते हैं उसको, साठ रुपए सत्तर में। ये बीच में कौन आता है, क्लियर है। अब देखो सरकार क्या, सरकार को ऐसा लगता है कि जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है उसमें मूल्य, हमें देखो वो प्राइस स्पेकुलेशन चलता है, जैसे शेयर बाजार में चलते हैं, ठीक है। और अगर फ्यूचर ट्रेडिंग पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा तो ये प्राइस स्पेकुलेशन क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। और प्राइस स्पेकुलेशन रुकने से क्या होगा कि मूल्य में कमी आएगी। और इसी कारण वित्त मंत्रालय ने सेबी को आदेश दिया कि ये देखो चना, सरसों, धान, गेहूं, मूंग, सोयाबीन, क्रूड पाम ऑयल, इन सब के फ्यूचर ट्रेडिंग पर क्या लगा दो, प्रतिबंध लगा दो। इस किसी पर भी फ्यूचर ट्रेडिंग नहीं होगी। कितने लेवल तक हो सकती है जिससे मार्केट में, देखो एक तो अगर आपके पास पर्याप्त मात्रा में वस्तु का उत्पादन हुआ है, वस्तु का उत्पादन का मतलब यहां पर यह है कि हमारे यहाँ की वो जनसंख्या जिसको आप गरीब जनसंख्या बोलते हो, इस स्पेकुलेशन से अगर उनके खरीदने की क्षमता पर प्रभावित, उनके जो खरीदने की क्षमता है वो अगर प्रभावित नहीं होती है तो ये सारी चीजें, ये एक्टिविटीज चलती है, ठीक है। और जो अत्यंत आवश्यक वस्तु है, अगर ऐसा लगने लगे कि अगर इनका स्पेकुलेशन ज्यादा होगा और बाजार में इनकी कमी हो जाएगी और कमी होने से फिर इनका मूल्य ज्यादा हो जाएगा और इससे गरीब जनसंख्या इसको खरीदने में असमर्थ होंगे, तो फिर यही निर्णय लिया जाता है सरकार के द्वारा।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.